तो दोस्तों अगर आपके पास है Realme P1 speed 5G phone और उस फ़ोन में systemupdate करना है, फ़ोन को अपडेट करना है तो कैसे करोगे? न्यू अपडेट आ चुका है तो कैसे करेंगे? इसके लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन की दोस्तों सेटिंग को ओपन कीजिएगा और यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे मिलेगा अबाउट डिवाइस, यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे अपडेट आया होगा और तो यहाँ पे दोस्तों देखोगे व्यू अपडेट लिखा होगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करोगे थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। अब जितने भी एमबी का अपडेट वगैरह होगा तो यहाँ पे लिखा होगा और जो भी ऑफिशियल वर्जन है यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो। और यहाँ पे सिक्योरिटी अपडेट अक्टूबर 2024 का ये भी है। और जो भी सिस्टम में यहाँ पे बदलाव या जो भी होगा सब यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। अगर आपको करना है तो डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे जितने भी एमबी का होगा सब लिखा होगा, कंटिन्यू डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अब डाउनलोडिंग चलेगी। और यहाँ पे दोस्तों हमारे 100% डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है। एक दूसरी दोस्तों यहाँ पे लाइन चल रही है, फिर से जस्ट थोड़ा सा वेट करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों 100% हमारी ये भी कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पे दोस्तों अब वेरी फाइन वाली लाइन फिर से चलेगी, जस्ट थोड़ा सा आपको फिर से वेट करना है। और यहाँ पे दोस्तों 100% हमारा हो चुका है और इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन आ चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। सिंपली इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक कर दोगे अब आपका फ़ोन दोस्तों यहाँ पे स्विच ऑफ हो जाएगा, ठीक है। आ, अब दोस्तों जब अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, कोई बटन वगैरह आपको नहीं दबाना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप भी अपने फ़ोन में systemupdate कर पाओगे।